नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका सेलेक्शन दुनिया में आज नाबाड ने 7 सितंबर को नौटिफिकेशन रिलीस किया है अपने असिस्टेंट की पोस्ट के लिए जो की बहुत महत्पूर्ण और इंपोर्टन पोस्ट है यह एक B-Grid पोस्ट है टोटल वेकेंसी रिलीस की गई है एक सो सत्रह आज हम इस सेशन में डिटेल डिसकेशन करेंगे इस नौटिफिकेशन के बारे में पोस्ट के बारे में और इच डिटेल कौन इलेजिबल है कौन नहीं है वाट आज अग्जाम पैटर्ण इच और इवरिटिंग इस सेशन लेस्ट इमपोर्टन डिट्स क्या है नावाट का नौटिफिकेशन साथ तारीक को रिलीज हुआ है एप्लिकेशन भरने की तारीक है 15 सितंबर एप्लिकेशन भरने की लास्ट तारीक है 10 अक्टूबर मतलब काफी टाइम दिया गया है बच्चों को आप जो भी सीरिस एस्परेंट हैं जो चाहते हैं इस पोस्ट पे अपनी नौकरी को पका करना ज़्यादा सोचे नहीं जल्द से जल्द इस एक्जाम के लिए तैयारीक शुरू कर दें अक्टूबर में नौक्टिफिकेशन की लास डेट है तो जाहिर सी बात है एक महीने बाद एप्रॉक्सली शायद एक्जाम ले सकता है नाबाड तो अभी हाली ही में नाबाड ने अपने एक्जाम डेट के बारे में कुछ नहीं बताया है जिसका वो जल्द ही दूसरी नौक्टिफिकेशन में डिसकुशन आ जाएगा हम दूसरी नौक्टिफिकेशन को भी डिसकुश करेंगे पर जो भी सीरिस एस्परेंट है जल से जल अपनी एक्जाम की तैयारी में लग जाएं एक्जाम डेट की प्रतिक्षा ना करें फीस स्टक्चर क्या है जन्रल, OBC, EWS इन सब की फीस है 450 रुपए और SCST, Physically Handicapped EWS, Ex-Service Men इन सब की फीस है 50 रुपए हाला कि फीस का जादा अंतर नहीं है, जादा एक्सपेंसिव नहीं है तो आप लोग ज्यादा सोचें न, exam fees के बारे में, एक अची post के लिए आप जा रहे हैं, fees के बारे में ना सोचें, जल से जल exam के बारे में सोचें, exam के pattern को देख के exam की preparation में लग जाईए age limit क्या है, minimum age है 21 years, 21 years 12 साल, minimum age है maximum age है 35 साल हाला कि category wise category wise age relaxation दिया गया है जो कि हम आगे इस session में discuss कर लेंगे essential qualification क्या है दो post हैं development assistant की और assistant development assistant हिंदी में जो development assistant है उसके लिए graduate degree चाहिए किसी भी recognized university से बट हाँ इसमें minimum percentage criteria रखा गया है 50% कोई भी व्यक्ति कोई भी aspirant जिसके university graduation में 50% marks आये हैं और उन्होंने अपने graduation वो चाहिए किसी भी field में हो अगर 50% अंकों के साथ किया है तो वो इस exam के लिए eligible हैं हिंदी वाले के लिए आपको compulsory हिंदी और English medium का subject लिना जरूरी है अपने graduation के दोरान और साथ ही में 50% marks भी जरूरी है यह एक बहुत aspirants ने अपने graduation में हिंदी और English को subject लिया गया है वो पक्का से इस exam के exam को भर हैं और exam की तयारी कर रहे हैं यह बहुत सुनहरा मौका है उन सब के लिए category wise जो पोस्ट के लिए seat reserve की गई है वो हम देख लेते हैं development assistant के लिए है other u r मतलब general category sc sc 21 st 11 o b c 46 ews 15 टोटल है 173 और development assistant हिंदी के लिए है 3 sc के लिए कोई post reserve नहीं है इसका मतलब sc candidate इस post पर apply नहीं कर पाएंगे st के लिए one seat reserve है हाला कि sc candidate और जो जो भी candidate इस post पर नहीं है वो general category में fight कर सकते हैं total post जाती है 4 हम जो महतपूर्ण है जो इस exam को pass कराने के लिए सबसे ज़्याद महतपूर्ण है वो exam pattern जब तक हमें exam के pattern के बारे में नहीं पता होगा exam कैसे दिया जाएगा exam में क्या क्या आएगा कौन कौन से subjects आएंगे कितने marks आएंगे यह बहुत important है हम ऐसे ही बिना exam की preparation और बिना exam की syllabus को जाने exam को face नहीं कर सकते इसलिए exam का pattern जानना बहुत महतपूर्ण है तो दोस्तो exam तीन चरणों में होगा जैसे दिया गया है प्री मेंस और इंटर्व्यू हाला कि बी ग्रेट की post है तो जायसी बात है काफी tough exam होगा tough competition होगा exam easy नहीं आने वाला है online mode में exam होगा objective type के questions होंगे दौनों इंदी और English में language में दिया जाएगा हर एक question का एक marks तेह होगा और अगर negative marking के लिए one-fourth mark deduct किये जाएगे as usual जाधातर सारे exams में ऐसा ही pattern होता है कुछ जाधा अलग नहीं है आप लोगों इस pattern से familiar है हम देखते हैं कौन-कौन से subjects आने वाले है English language आएगा 40 marks का 40 ही marks होंगे 40 question होंगे maths यानि quantitative attitude आएगा 30 marks का और इसके questions भी 30 होंगे general ability मतलब reasoning reasoning आएगी आपकी 30 question होंगे और इसके 30 marks तेह होंगे total अपने 100 questions हैं 100 marks हैं जो pre के लिए हैं अब mains में देख लेते हैं mains में क्या आएगा mains का question आएगा वो English में आएगा और descriptive आएगा descriptive आएगा और English में आएगा यह आपकी test करेंगा reasoning को जिसके 30 question 30 marks होंगे और आपके quantitative attitude को करेगा 30 question 30 marks general awareness with agriculture ruler development special topics हैं जो important हैं जो आने वाले हैं 50 question होंगे 50 marks के computer होगा 40 question 40 marks का इसमें एक paper जो descriptive है वो English का paper है जो descriptive है बाकि यह जो session है जो नीचे वाला session है वो MCQ based होगा English वाला paper जो है वो descriptive है इसमें आएगा essay PC writing report letter writing जो की 50 marks का है हाला कि आप देख सकते हैं इसमें general awareness और English यह दो काफी game changing subject हैं जिस students की इन दोनो subjects पकड़ होगी वो easily इस exam को clear कर सकता है हम आपसे साथ जुड़े रहेंगे ऐसे ही और notifications और important government post के बारे में हम आपको daily basis पर notification के द्वारा discussion देते रहेंगे आप हमसे जुड़े रहेंगे धनेवाद दोस्तो गुड़बाई